Hello everyone, welcome to OnlyIAS. Date है आज की 21 October 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। आपको कोई भी पीडीएफ्स अगर डाउनलोड करने होते हैं इन वीडियोस से रिलेटेड तो आप हमारे Telegram channel only I S nothing else से डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको टेलीग्राम पर जाना है और वहाँ पर only I S nothing else search करना है। ये इमेज आप ज़रूर से देखिएगा। ये इमेज का जो भी चैनल होगा आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, आपको सभी पीडीएफ्स वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे। सबसे पहला आर्टिकल हमारा world_statistics_day से रिलेटेड है। इस दिन को ट्वेंटियथ October को मनाया जाता है, लेकिन क्या ये हर साल मनाया जाता है? नहीं, ये हर पाँच साल बाद मनाया जाता है। इसके बारे में भी थोड़ी डिटेल हम लेते हैं। इस बार जब ट्वेंटियथ October 2020 में जब world_statistics_day को सेलिब्रेट किया गया तो इस बार का थीम कुछ इस हिसाब से रखा गया कि हम लोग दुनिया के साथ ऐसा जुड़ते हैं जिसके अंदर एक ऐसा डेटा हो जिसमें हम फुली रिलाई कर सकें, ट्रस्ट कर सकें। Connecting the world with data we can trust. इस डे को ऑर्गेनाइज किया जाता है United Nation Statistical Commission. Confuse मत होइएगा, यूएनएससी का मतलब ये नहीं है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल नहीं। ये चूंकि डेटा से रिलेटेड है तो स्टैटिस्टिक्स का इन्वॉल्व होना जरूरी है, इसीलिए स्टैटिस्टिकल कमीशन आएगा। थोड़ी सी हिस्ट्री जानते हैं इसकी। बात 2010 फरवरी की है, जब यूनाइटेड नेशन स्टैटिस्टिकल कमीशन का फोर्टी फर्स्ट सेशन चल रहा था। इन्होंने निर्धारित किया कि भाई इस साल के 20 October को, मतलब 20 October 2010 को हम लोग पहला world_statistics_day सेलिब्रेट करते हैं। इसके बाद ये डिसाइड किया गया कि हर पाँच साल बाद ऐसे ही हम लोग स्टैटिस्टिक्स डे को सेलिब्रेट करेंगे, डेटा को रिन्यू करेंगे, ऐसा डेटा बनाएंगे जो कि लोगों के जीवन को आसान बना सके। इसी उपलक्ष्य में पहला मनाया गया 20 October 2010 में, दूसरा मनाया गया 20 October 2015 में और तीसरा इस बार मनाया गया 20 October 2020 में, और इसी तरीके से ये चलता रहेगा। जो 2015 में मनाया गया था उसका बेसिक थीम भी यही था कि बेटर डेटा बेटर लाइफ्स, जितना अच्छा डेटा होगा उतनी अच्छी ज़िंदगी होगी। अगला आर्टिकल हमारा Kaleshwaram Lift Irrigation Project से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल मतलब कि एनजीटी ने Kaleshwaram Lift Irrigation Project के लिए जो Ministry of Environment Forest and Climate Change ने एनवायरमेंटल क्लियरेंस दे दी थी, इस पे इन्होंने ये कहा है कि इन्होंने लॉ वायलेट किया है। लॉ कैसे वायलेट किया है? एनजीटी का कहना है कि ये जो Kaleshwaram Lift Irrigation Project है इसका कुछ एक हिस्सा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद मिनिस्ट्री ने एक्स पोस्ट फैक्टो में जाके ये एनवायरमेंटल क्लियरेंस ग्रांट किया था। मतलब कि हिस्सा होने के बाद रेट्रोएक्टिवली उन्होंने इसको परमिट दी, क्लियरेंस दिया। इसीलिए नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने बोला कि भाई मिनिस्ट्री ने इस बार लॉ को वायलेट किया है। फिलहाल हम बात करते हैं Kaleshwaram Lift Irrigation Project के ऊपर। तो एक प्रकार का मल्टीपर्पज इरिगेशन प्रोजेक्ट है। तेलंगाना के अंदर गोदावरी रिवर है, उसके ऊपर का ये प्रोजेक्ट है Kaleshwaram Lift Irrigation Project.
एक्चुअल में 2007 में government of Andhra Pradesh, undivided Andhra Pradesh, जब तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में डिवीजन नहीं हुआ था, उस टाइम पर एक ओरिजिनल इरिगेशन स्कीम चल रही थी जिसका नाम था Pranahita Chevella lift irrigation scheme. इसी का एक छोटा हिस्सा है, एक ऑफशूट है Kaleshwaram lift irrigation project. यहाँ पर इसका मेन टारगेट क्या है कि जो भी तेलंगाना रीजन है वहाँ पर हम लोग फ्लड वाटर्स को डाइवर्ट करेंगे, जिससे कि हम लोग तेलंगाना को ड्रॉट प्रूफ बना सकें। अब इसके अंदर होगा क्या कि गोदावरी नदी में जितना भी पानी आता है ऐसे फ्लड लाइक सिचुएशन में, ऐसे फ्लड वाटर को टैप किया जाएगा, रिवर्स पंप करके ऊपर के किसी लेवल पर high level of water level को वहाँ पर जाके स्टोरेज करेंगे हम, और उस स्टोरेज को हम लोग यूज़ करेंगे जिससे कि इंडस्ट्रियल पर्पस का भी फुलफिलमेंट हो सके। अगर हम लोग को ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करना है हैदराबाद रीजन में, सिकंदराबाद रीजन में, उसको भी हम सफिशिएंटली फुलफिल कर सकें। इसके लिए हम लोग खूब सारे स्टोरेज टैंक बनाएं और पाइपलाइंस के नेटवर्क के थ्रू इन सभी स्टोरेज टैंक को कनेक्ट कर दें और वहाँ तक पहुँचाएं जहाँ पर इनकी ज़रूरत है। ये ही पूरा प्रोजेक्ट है Kaleshwaram lift irrigation project. ये प्रोजेक्ट प्राणहिता रिवर जो है, गोदावरी रिवर का ही एक ट्रिब्यूटरी है प्राणहिता रिवर, और गोदावरी रिवर का जो कॉन्फ्लुएंस है बिल्कुल यहीं पर से ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है। गोदावरी रिवर के बारे में थोड़ा सी इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं। देखो, गोदावरी इंडिया का सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है, या फिर यूं कहें साउथ इंडिया का सबसे लंबा नदी है, इसीलिए इसको दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। इसका जो ओरिजिन है वो त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र से निकलता है। ओवरऑल 1465 किलोमीटर रेंज इसका पूरा, मतलब इतना लंबा नदी बहता है। कौन कौन से स्टेट को ड्रेन करता है ये ये महाराष्ट्र से तो निकलता ही है, इसके बाद तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ये पांच स्टेट्स हैं जहां पर गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरीज या फिर आप उनका रिवर बेसिन देख सकते हैं। और फिर फाइनली बे ऑफ बंगाल में अपने पूरे रिवर वाटर को ड्रेन करती है, इम्प्टी करती है। इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी में इंपॉर्टेंट वाला है बैनगंगा, कड़वा, शिवाना, पूर्ण, कदम, प्राणहिता, इंद्रावती, तलीपेरू, सबरी और धारना। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में नसरदी, प्रवारा, सिंधपणा, मंजीरा, मनायर और किनेरसानी। इसमें से हो सकता है मैंने किसी रिवर का नाम गलत लिया हो, वहाँ के जो भी लोकल लोग हैं, वहाँ के जो भी एस्पिरेंट्स हैं, वो प्लीज़ मुझे करेक्ट करिएगा कमेंट सेक्शन में कि इसको ये बोलते हैं। फिलहाल आपको ये कमेंट करना हो ना करना हो वो कोई मैटर नहीं करता, फिलहाल आपको इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से देना है। 2016 में ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं, ऐसे ही जैसे ये Kaleshwaram lift irrigation project है, इसी तरीके से उन्होंने पूछा कि 2016 में हाल फिलहाल में किस रिवर का लिंकिंग या फिर कौन से रिवर की लिंकिंग की बात चल रही है, तो इसका आंसर आपको देना है। 2016 के हिसाब से एक बार थोड़ा सा न्यूज़ में आप देखिएगा, गूगल सर्च करिए, अगर आपको पता है तो डायरेक्टली आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।
अगला आर्टिकल हमारा संत मिसाइल से रिलेटेड है। संत जैसा नाम है वैसा काम तो बिल्कुल नहीं है। अब चूंकि मिसाइल है तो कुछ ना कुछ तो ध्वस्त करेगा ही करेगा। डीआरडीओ मतलब कि defence research development organisation DRDO ने अभी संत मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्ट फायर कंडक्ट किया है ओडिशा के कॉस्ट से। संत मिसाइल का फुल फॉर्म है stand off anti tank guided missile, मतलब कि एटीजीएम है ये, मतलब कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। इसके नाम के आगे स्टैंड ऑफ इसलिए लगा क्योंकि आप इस पिक्चर में देखिए आपको पता चल जाएगा। ये स्टैंड ऑफ है क्योंकि हम इसका स्टैंड देख रहे हैं और यहाँ पर इसको रोक के इस मिसाइल को लॉन्च कर सकते हैं। एक्चुअल में ये फोर्थ जनरेशन है, अपग्रेडेड वर्जन है हेलिना मिसाइल का। हेलिना मिसाइल जो है वो भी एटीजीएम है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, लेकिन इनको एयरबॉर्न एंटी आर्मर रोल के लिए लिया जाता है। इसी का एक लैंड वर्जन है जिसका नाम है नाग। ठीक, तो ये सारी चीज़ें आपस में इंटर रिलेटेड हैं। संत, हेलिना, नाग, ये सब हायर वर्जन में है या फिर अलग अलग जगहों से यूज़ किए जाने वाले एक ही प्रकार के मिसाइल हैं। इनको डीआरडीओ ने इंडिजिनसली डेवलप किया है और डिज़ाइन भी इन्होंने ही किया था। इसमें खास बात यह है ना कि हम केवल इस चीज़ को मतलब संत मिसाइल को लॉन्च करने से पहले ही टारगेट को लॉक नहीं कर सकते हैं, बल्कि लॉन्च करने के बाद भी लॉक कर सकते हैं। मतलब ये कितनी बड़ी स्पेशलिटी है कि अगर मान लो हमने किसी एक ऑब्जेक्ट को टारगेट किया, यहाँ से मिसाइल दागा, ये जा ही रहा था, तब से बीच रास्ते में पता चला कि जिस पर हमने टारगेट किया था अब वो शिफ्ट होकर यहाँ पर आ गया है। उस केस में तो अब तो ये मिसाइल जा चुका है, अगर after launch lock on capability नहीं होगी तब तो दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए अब क्या होगा कि एक बार लॉन्च कर भी दिया तो भी हम इसको वापस से लॉक कर देंगे इस टारगेट के लिए, तो अब ये यहाँ पर जाके ध्वस्त करेगा। जो इसका टोटल रेंज है वो अप्रॉक्सीमेटली 15 से 20 किलोमीटर रेंज पर ये ऑपरेट कर सकता है। अगला आर्टिकल हमारा Regulatory Sandbox से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में international financial service centre authority मतलब कि IFSCA ने एक नया फ्रेमवर्क इंट्रोड्यूस किया है जिसका नाम है Regulatory Sandbox. बड़ी मज़ेदार चीज़ है। देखो, बहुत बार होता है कि बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो अपने इनोवेटिव प्रोडक्ट्स लॉन्च करना चाहती है, लेकिन चूंकि उसमें बहुत सारे लॉज, रूल्स, रेगुलेशन, साथ ही साथ किन कस्टमर्स को टारगेट करना है, उसका आउटपुट क्या होगा, कहाँ पर लॉन्च करें, किस जगह पर करें, ये सब बहुत बड़ी दुविधा होती है। इन सबको सॉल्व करने के लिए ये Regulatory Sandbox का निर्माण किया गया है। इसको बोलते हैं हम लोग सेफ हार्बर। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो भी ऐसे इनोवेटिव प्रोडक्ट्स होते हैं इनके रेगुलेटरी कंडीशन को हम लोग बहुत ज़्यादा रिलैक्स कर देते हैं। तो जो भी ऐसा बिजनेस है, कोई इंडस्ट्री है, वो अपने इन नए प्रोडक्ट्स को यहाँ पर टेस्ट कर सकता है कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में। कुछ नंबर ऑफ कस्टमर्स होंगे, लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए देख सकता है कि इसका आउटपुट क्या है, अच्छा है तो फिर मास स्केल पर हम लोग इसको डेवलप कर सकते हैं।
ये regulatory sandbox GIFT City Gujarat के अंदर लोकेटेड है। इसमें बेसिक बात ये की जा रही है कि हम लोग सारी फैसिलिटीज़ दे देते हैं। यहाँ पर कैपिटल मार्केट की फैसिलिटी देते हैं, बैंकिंग, इंश्योरेंस, कोई भी फाइनेंशियल सर्विस चाहिए हो वो सारी फैसिलिटी इस IFSC के अंदर वाले इस रेगुलेटरी सैंडबॉक्स के अंदर मिलेगा। कोई फिनटेक सॉल्यूशन चाहिए ना तो उसके लिए भी लोग होंगे। तो आप कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में रियल कस्टमर्स के एक पर्टिकुलर लिमिटेड सेट के साथ एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में अपने उस प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से जज कर सकते हो, इसीलिए रेगुलेटरी सैंडबॉक्स आया है। बेसिक यही मुद्दा होगा कि जितने भी इन्वेस्टर होते हैं वो थोड़ा रिस्क को मिटिगेट कर सकें, अपने प्रोडक्ट्स को थोड़ा सा प्रोटेक्ट कर सकें, पहले से ही सब कुछ उनको पता हो। यहाँ पर इंपॉर्टेंट मुद्दा बनता है कि ये international financial service centre authority है क्या। एक प्रकार की स्टेच्यूटरी बॉडी है जिसको 2020 में ही स्टैब्लिश किया गया है। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर DEA department of economic affair के अंडर में आता है। गांधीनगर गुजरात इसका हेडक्वार्टर है। ऑब्जेक्टिव इसका यही है कि हम लोग अपने इंडिया में ना एक वर्ल्ड क्लास फिनटेक हब बनाएंगे गिफ्ट सिटी गांधीनगर के अंदर। रोल यही होगा जितने भी ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या फिर फाइनेंशियल सर्विस, फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स की ज़रूरत पड़ती है उनको हम इसी रीज़न में डेवलप करेंगे, इनको रेगुलेट करेंगे इंटरनेशनल गाइडलाइंस के बेसिस पर, ताकि जो भी आए यहाँ पर रेगुलेटेड फॉर्म में अपने प्रोडक्ट्स को अच्छे तरीके से लॉन्च करके देख सके। IFSCA में 9 मेंबर्स हैं जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। इनमें से एक तो चेयरपर्सन है, इसके बाद RBI मतलब reserve bank of India, SEBI, IRDAI insurance regulatory and development authority of India और PFRDA मतलब pension fund regulatory development authority. इन सबके एक एक मेंबर होते हैं, मतलब कि 4 ये हो गए और एक चेयरपर्सन 5। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से 2 मेंबर होते हैं, 7 हो गए। और इसके बाद एक सिलेक्शन कमेटी होती है, वो भी 2 मेंबर्स को रिकमेंड करती है, उनको भी अपॉइंट करते हैं। तो ऐसे ओवरऑल 9 मेंबर्स हो जाते हैं for a period of 3 years. इनको रीअपॉइंट कर सकते हैं हम। अगला आर्टिकल हमारा Wildlife Institute of India से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में फाइनेंस मिनिस्ट्री ने Dehradun based wildlife institute of India WII, जो कि अभी तक एक ऑटोनोमस बॉडी का स्टेटस प्राप्त किए हुए था, बोला कि इसको हम डाइवेस्ट करते हैं, मतलब इससे इसको वंचित करते हैं, इसको ऑटोनोमस बॉडी नहीं बनाते हैं। अभी तक ये ministry of environment forest and climate change के अंदर एक ऑटोनोमस बॉडी है। 1982 में स्टैब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर देहरादून में है। तो इसको पढ़ाने का मकसद ये है ना कि यूपीएससी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती है ऐसे इंस्टीट्यूशंस को जो कि न्यूज़ में होते हैं और जिनका कुछ में कुछ चेंजेस होने को होता है बट चेंज होता नहीं है। तो आपको लगेगा कि हाँ न्यूज़ में तो सुना था कि ऑटोनोमस बॉडी हटा दिया गया है, बट एक्चुअल में अभी ऐसा हुआ नहीं है, केवल रिकमेंड किया गया है। इस बात का आपको ध्यान रखना है।
Wildlife institute of India का बेसिक ऑब्जेक्टिव ऐसे वाइल्ड लाइफ रिसर्च और बायोडाइवर्सिटी की स्टडी कंडक्ट करना होता है। कोई भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, इनके ऊपर रिसर्च करो, इनके ऊपर पढ़ाई करो। कोई वाइल्ड लाइफ पॉलिसी बनानी है आपको, या फिर मॉडल तैयार करना है इको डेवलपमेंट या हैबिटेट इकोलॉजी का, क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए कौन कौन सी पॉलिसीज़ बननी चाहिए, वाइल्ड लाइफ को कैसे मैनेज करना है, इन सभी चीज़ों को देख रेख कौन करता है? Wildlife institute of India. अगला आर्टिकल हमारा चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में department of personnel and training DOPT ने चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पोस्ट के लिए 139 एप्लीकेशन रिसीव किया है, जो कि ये पोस्ट पिछले दो महीने से खाली चल रही है। इसीलिए सीआईसी इस बार थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एक बार पढ़ लेते हैं। सीआईसी एक स्टेच्यूटरी बॉडी है जिसको आरटीआई एक्ट 2005 के अंतर्गत बनाया गया है। फिलहाल अभी इसके अंदर एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है और एट मैक्स अप टू 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर हो सकते हैं। इनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, लेकिन प्रेसिडेंट को कुछ लोग रिकमेंड करते हैं, उनके लिए एक कमेटी का गठन होता है। इस कमेटी के अंदर भी प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो चेयरपर्सन होते हैं, साथ ही साथ लोकसभा का जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो आता है। तीसरे नंबर पर ऐसा कोई भी यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर हो जिसको प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट कर दे। इन तीनों के जो कि रिकमेंडेशन होते हैं उसको प्रेसिडेंट मानता है। उन रिकमेंडेशंस के बेसिस पर उन लोग को सीआईसी के तौर पर प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकते हैं। इनका टेन्योर जो है वो या तो सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स करती है या फिर अगर वो पैंसठ साल की एज पे पहुंच जाते हैं तो भी उनमें से जो भी पहले हो गया उनका टेन्योर वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। रीअपॉइंट के लिए ये लोग एलिजिबल नहीं होते हैं। फिलहाल अभी तीन साल का इनका टाइम बताया जा रहा है, तो या तो तीन साल या पैंसठ साल, बट ये चेंज होता रहता है, इसलिए इस पर आपको गौर नहीं करना है। आपको ध्यान देना है कि टेन्योर कौन फिक्स करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रेस्क्राइब करती है, या फिर पैंसठ साल की उम्र इनकी हो जाए तो उसके बाद ये चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर की पोस्ट पर नहीं रह सकते हैं। प्रेसिडेंट ही इनको रिमूव कर सकता है, लेकिन जो इनके बेसिस, जो इनका ग्राउंड है वो है प्रूव्ड मिसबिहेवियर, इनकैपेसिटी या दूसरे चार्जेस। लेकिन ये ऐसे नहीं कि प्रेसिडेंट ने बोला और ये मान लिया गया। प्रेसिडेंट को ये पूरा का पूरा मैटर सुप्रीम कोर्ट को रेफर करना पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट अपनी इंक्वायरी करती है। इंक्वायरी के बाद अगर उसको ऐसा लगता है कि प्रेसिडेंट ने जो बोला था वो सही था और वो बोलते हैं कि ठीक है, जो प्रेसिडेंट ने बोला है इसके वजह से इनको रिमूव कर देना चाहिए, उस केस में प्रेसिडेंट इनको रिमूव कर सकते हैं। इनका जो बेसिक फंक्शन है, मान लो कोई पर्सन ऐसा है जो कि कोई इंफॉर्मेशन चाहता है और उसने अपनी कंप्लेन दर्ज की है, लेकिन उसको कुछ निपटारा मिला नहीं, जैसे कि उन्होंने पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर के ना होने की वजह से वो जो भी इंफॉर्मेशन की रिक्वेस्ट करते थे उसका आंसर उनको नहीं मिला है तो भी ऐसे ड्यूटी कौन करेगा, सीआईसी करेगा। इसके अलावा अगर कोई इन्फॉर्मेशन उन्होंने मांगा है और किसी ने उसको रिफ्यूज़ कर दिया देने से, उस केस में भी इनको देखना पड़ेगा। साथ ही साथ कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन उस पर्सन को दे दी गई है जो अपने आप में इनकम्प्लीट है, मिसलीडिंग है या फिर झूठी है, उस केस में भी सीआईसी के ऊपर पूरा कार्यभार होता है कि उन केसेस में उस पर्सन को एड्रेस करे। पावर की बात करें तो ये अपने आप में एक सुओ मोटो एक्शन लेने की जब बात आती है कि खुद से लेना है, मतलब कि अगर कोई भी ऐसा मैटर हो जिसमें इनको लगता है कि ये रीजनेबल ग्राउंड्स हैं और इसमें मुझे इंटरफेयर करना चाहिए तो ये कर सकते हैं। जब भी ये इंक्वायर करते होते हैं तो इनके पास सिविल कोर्ट जैसी पावर होती है। अगला आर्टिकल हमारा country's first multi modal logistic park से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में union minister for road transport and highways ने multi modal logistic park, Bharat का ऐसा पहला ये पार्क है जिसका फाउंडेशन इन्होंने आसाम के अंदर में रखा है। बात करते हैं मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क होता क्या है, तो यूजुअली जैसे लॉजिस्टिक पार्क होते हैं वैसा ही है, लेकिन यहाँ की जो कनेक्टिविटी है वो काफ़ी सही होती है। मतलब यहाँ पर एयरवेज की कनेक्टिविटी, रोड्स की कनेक्टिविटी, रेलवेज की कनेक्टिविटी, वाटरवेज की कनेक्टिविटी, सब कुछ होता है। यहाँ पर आपको पता होगा कि एक भारत माला परियोजना चला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, एक एम्बिशियस प्लान था, उसी के अंदर एक छोटा सा हिस्सा है ये मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने का। इसको ministry of road transport and highways he develop कर रही है। इसके कुछ की पॉलिसीज जो होते हैं उसमें यह है कि हम लोग देश के लॉजिस्टिक्स सेक्टर को इम्प्रूव करने की बात करेंगे। जो पूरा का पूरा फ्रेट कॉस्ट आता है, मतलब जब एक जगह से दूसरे जगह सामान पहुंचाया जाता है उनका जो भी कॉस्ट आता है उसमें गिरावट करने की बात करेंगे, कमी ले आने, ले आने की बात करेंगे, पॉलिसीज़ बनाएंगे। साथ ही साथ जब एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो बहुत सारा वेहिकुलर पोल्यूशन भी होता है, हम उसको भी ध्यान रखेंगे, कम करने की बात करेंगे, कंजेशन को रोकेंगे। सबसे अच्छा तो वाटरवेज, जैसे कि उसका पॉल्यूशन लेवल काफ़ी कम है, बहुत एफिशिएंट है वाटरवेज, तो इस तरीके से मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जाएगा। जुलाई 2017 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऐसे 35 मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क को बनाने के लिए अप्रूवल दे दिया था और ये बोला था कि भाई स्टेट गवर्नमेंट आप लोग हमें ज़मीन दिलवा दो जो भी इस प्रोजेक्ट के लिए ज़रूरत है, और इसको हम लोग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंदर में बिल्ड करेंगे ये ज़मीन लेके। यहाँ पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि ये आखिर कैसे काम करते हैं, फिर इसके अंदर क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं। एक तो सबसे बड़े लेवल का इस फ्रेट होना चाहिए, मतलब कि आपको कनेक्टिविटी चाहिए, एक बड़ा फ्रेट वॉल्यूम है। जैसे कि मान लीजिए आप लोगों ने मूवीज़ में देखा होगा कि बड़े-बड़े टीन के डिब्बे होते हैं यूजुअली पोर्ट के पास, है ना। तो ऐसे मान लो 1000 ऐसे डब्बे हैं, तो उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए यहाँ पर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, यहाँ पर अच्छा खासा टेक्नोलॉजी होना चाहिए, एक इंटीग्रेटेड सोल्यूशन होना चाहिए। अगर कोई एक पेरिशेबल आइटम है तो उसके लिए प्रॉपर स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए, वेयर हाउस होना चाहिए, ऐसे टर्मिनल्स होने चाहिए जो एक प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट से कनेक्ट करता हो।
साथ ही साथ वैल्यू एडेड सर्विसेज के लिए भी, जैसे कि लेबलिंग करनी है, पैकेजिंग करनी है, उन सब चीज़ों के लिए plus multi modal transport system होना चाहिए, मतलब कि वाटरवेज के साथ साथ रेल, रोड, एयरवेज की कनेक्टिविटी भी होनी चाहिए। यही है पूरा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क। फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। इसमें बोल रहा है कि IFSCA एक नॉन स्टेचुटरी बॉडी है DEA ministry of finance के अंदर। नहीं, ऐसा नहीं है। देखो IFSCA एक प्रकार की स्टेचुटरी बॉडी है, इसलिए स्टेटमेंट फॉल्स हो जाता है। SANT MISSILE के बारे में बोल रहे हैं कि ये DRDO ने इसराइल के साथ मिलकर बनाया है, जबकि ये SANT missile indigenously design and developed है DRDO के द्वारा। ये भी स्टेटमेंट फॉल्स है। Kaleshwaram lift irrigation project एक मल्टीपर्पज इरिगेशन प्रोजेक्ट है कृष्णा रिवर के ऊपर, नहीं गोदावरी रिवर है, ये भी स्टेटमेंट फॉल्स है। Wildlife institution of India headquarter है इसका नई दिल्ली में, बिल्कुल गलत, देहरादून में है, ये भी स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, बिल्कुल नहीं, ये भी एक स्टेच्यूटरी बॉडी है जिसको RTI एक्ट 2005 के अंदर में बनाया गया था, इसलिए ये भी स्टेटमेंट फॉल्स है। आज तो सारे के सारे फॉल्स हो गए। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन उन सब के लिए जिसको ये नहीं पता है कि 14 October से कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन टू मेंस के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन टू प्रीलिम्स और एक कंप्लीट पैकेज आपकी यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन टू यूपीएससी के नाम से ये बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं video dot only I S dot in पे। तो आप एक बार ज़रूर से विजिट करें, सैम्पल लेक्चर्स जिनको देखने हैं वो देख लें। इसके अंदर एक कंप्लीट सॉल्यूशन है, वन स्टॉप सॉल्यूशन है, जिसके अंदर सभी प्रकार की प्रिपरेशन स्ट्रैटेजीज और आपके मटेरियल्स शेयर किए जाएंगे। Study materials, video lecture series, test series का एक छोटा सा पोर्शन, मेंस की टेस्ट सीरीज़, ये सभी चीज़ें इन कोर्सेज में इंक्लूड है। इसके अलावा इंटरव्यू से रिलेटेड जो भी गाइडेंस आपको ज़रूरत होगी ऑनलाइन ऑफलाइन, वो सब चीज़ें इसमें प्रोवाइड की जाएंगी। तो एक बार ज़रूर से विजिट करिएगा video dot only I S dot in, जिनको भी इसकी ज़रूरत है। तो बस आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.